हे गाइस, मैं हूँ सीमा और DAAWAT चैनल पर आप सभी लोगों का बहुत बहुत दिल से मैं स्वागत करती हूँ। आज की जो रेसिपी है, आज हम लोग जो cake बनाने जा रहे हैं वो मुझे लगता है सबसे स्पेशल होने वाला है, क्योंकि आज हम लोग सिर्फ पैंसठ रुपये में या जी हाँ सिक्सटी फाइव रुपीज़ में हम लोग ये cake बनाने जा रहे हैं। और ये cake आप लोग आराम से सौ या एक सौ बीस रुपये में आपके कस्टमर को बेच सकते हैं। बहुत ही सस्ते में ये cake घर पर ही बनकर तैयार हो जाता है। किस चीज़ को कितने पैसे लगते हैं, कितना सारा सामान आपको लेना है, सारी चीज़ें आपको इस वीडियो में मैं बताऊंगी। तो चलिए सौ रुपये का या सिक्सटी फाइव रुपीज़ का cake हम लोग बनाना शुरू करते हैं। अगर वीडियो थोड़ा सा भी हेल्पफुल लगता है, पसंद आता है तो प्लीज़ इसे लाइक, कमेंट, शेयर और DAAWAT चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले इस cake को बनाने के लिए हमने यहाँ पर एक डब्बा लिया है स्टील का। ये साढ़े पाँच इंच का इसका डायमीटर है। इस तरह का या पाँच इंच का डायमीटर जो है उस तरह का डब्बा आप इस cake को बनाने के लिए यूज़ कर सकते हैं। cake टिन नहीं है तो इस तरह का स्टील का डब्बा ही आप लोग घर का यूज़ कर सकते हैं। इसको बस मैंने तेल से थोड़ा सा ग्रीस कर लिया है और नीचे एक बटर पेपर डालकर इसे भी हम लोग तेल से थोड़ा सा ग्रीस कर लेंगे। तेल की जगह पर आप चाहे तो बटर भी यूज़ कर सकते हैं। इसे हम लोग साइड में रख देंगे और cake के लिए बैटर बनाएंगे। बैटर बनाने के लिए मैंने एक बाउल ले लिया है और इसमें हम लोग डाल देंगे यहाँ पर एक कप के करीब प्रीमिक्स। जो मेरा कप है वो सौ एम एल का है, हंड्रेड एम एल का एक कप है। तो इसमें मैंने एक कप ये प्रीमिक्स लिया है। अगर हम लोग ग्राम्स में इसे देखेंगे तो ये सिक्सटी ग्राम्स या सिक्सटी फाइव ग्राम्स के बराबर है। तो यहाँ पर सिक्सटी फाइव ग्राम्स मैंने यहाँ पर लिया है cake का रेडीमेड प्रीमिक्स। और इसमें हम लोग डाल देंगे एक चम्मच रिफाइंड ऑयल, जो कि हम घर में खाना बनाने के लिए यूज़ करते हैं। सिर्फ एक चम्मच ही आपको यहाँ पर तेल यूज़ करना है। और बस अब हम लोग यहाँ पर थोड़ा-थोड़ा पानी इसमें मिलाकर इसका एक स्मूथ बैटर तैयार करेंगे। तो यहाँ पर ये जो पानी मैंने लिया है ये नॉर्मल रूम टेम्परेचर का पानी है। और बस पानी भी हम लोग थोड़ा-थोड़ा मिलाएंगे और स्मूथ बैटर तैयार करेंगे। तो यहाँ पर इस बैटर को तैयार करने के लिए पानी भी कितना लगेगा वो भी मैं आपको बताती हूँ। तो यहाँ पर सिर्फ एक छोटा ग्लास यानी कि पचास एम एल के करीब मुझे पानी इस बैटर को तैयार करने के लिए लगा है। और बस इसमें हाफ टी स्पून मैंने पाइनएप्पल एसेंस भी डाल दिया है और हल्के हाथ से इसे मिला लेंगे। बैटर की कंसिस्टेंसी इससे ना ही बहुत ज़्यादा पतली या ना ही गाढ़ी होनी चाहिए। तो चलिए बैटर हमारा तैयार है। अब इसे हम लोग ग्रीस किए हुए टिन में डाल देते हैं। और बस बैटर डालने के बाद आपको इस तरह से इसे इवनली स्प्रेड करना है, दो तीन बार टैप करना है और अब इसे हम लोग बेक करने के लिए रख देंगे। यहाँ पर इसे बेक करने के लिए मैंने ये जो कढ़ाई है इसे दस मिनट पहले ही लो फ्लेम पर प्रीहीट होने के लिए रख दिया था। नीचे एक स्टैंड भी रख दिया है, उसके ऊपर ये cake टिन। अब हम लोग इसे लिड लगाकर 20 से 25 मिनट तक लो फ्लेम पर ही बेक कर लेंगे। तो यहाँ पर पूरे 25 मिनट कंप्लीट हो चुके हैं। 25 मिनट्स के बाद ही हमारा cake यहाँ पर तैयार हो जाता है, क्योंकि हमने प्रीमिक्स बहुत ही कम लिया था, बैटर भी कम था, इसीलिए ये जल्दी ही बेक हो जाता है। देखिए टूथपिक मैंने इसमें डालकर देख ली है, क्लियर आ चुकी है, इसका मतलब है ये अंदर तक बेक हुआ है। अब इसे हम लोग पूरी तरह से ठंडा होने देंगे और बाद में आइसिंग करेंगे। तो जब तक हमारा cake ठंडा हो जाता है गाइस, तब तक हम लोग यहाँ पर इसके लिए व्हिप क्रीम तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ पर जो हमने 100 एम एल का एक कप लिया था, जिसने हमने प्रीमिक्स भी मेजर किया था, उसी कप से मैं यहाँ पर एक कप ये एकदम चिल्ड वाली व्हिपिंग क्रीम ले लेती हूँ। तो यहाँ पर एक कप मैंने ये व्हिपिंग क्रीम ले ली है। 100 एम एल के करीब ये व्हिपिंग क्रीम हमें इस बाउल में डाल देनी है। व्हिपिंग क्रीम आपकी एकदम चिल्ड होनी चाहिए, ठंडी होनी चाहिए। तो चलिए अब हम लोग इसे इलेक्ट्रिक बीटर से छः से सात मिनट तक अच्छी तरह से स्टिप पिक्स आने तक बीट कर लेंगे। तो इस तरह से आपको इसे इलेक्ट्रिक बीटर से बीट करना है। पूरी तरह से बीट होने के बाद आपकी क्रीम की क्वांटिटी इतनी बन जाती है और इससे हम लोग आराम से आपका जो cake है इसे डेकोरेट कर सकते हैं। देखिए परफेक्ट ये हमारी क्रीम यहाँ पर बनकर तैयार हुई है और तब तक हमारा जो स्पॉन्ज है वो भी पूरी तरह से ठंडा हो चुका है। चलिए अब मैं इसे चाकू की मदद से थोड़ा सा लूज़ कर लेती हूँ और डिमोल्ड कर लेती हूँ। देखिए एकदम स्पॉन्जी हमारा cake यहाँ पर तैयार हो चुका है। इसके नीचे का बटर पेपर भी मैंने निकाल लिया है। अब यहाँ पर जो हाफ के जी का बोर्ड होता है वो मैंने इसके नीचे लिया है और cake के बस हमें दो ही लेयर्स यहाँ पर कट करने हैं। तीन लेयर्स कट करने ना जाइए क्योंकि हमारा cake बहुत ज़्यादा छोटा है, तो दो ही लेयर्स आपको इसके कट करने हैं। cake के बोर्ड के ऊपर मैंने थोड़ी सी व्हिप क्रीम लगा ली है और उसके ऊपर हमारा जो पहले स्पॉन्ज का लेयर है वो भी रख दिया है। और बस स्पॉन्ज की जो लेयर है उसे हम लोग शुगर सिरप से सोक कर लेंगे। इसके लिए मैंने दो चम्मच चीनी में एक चौथाई कप पानी मिलाया था, आपका शुगर सिरप तैयार हो जाता है। तो यहाँ पर इतनी व्हिप क्रीम आपको लगानी है, देख सकते हैं, और उसे अच्छी तरह से पैलेट की मदद से स्प्रेड करना है। अब यहाँ पर हम लोग pineapple फ्लेवर में ये cake बनाने जा रहे हैं, इसीलिए मैंने यहाँ पर दो चम्मच के करीब ये जो pineapple क्रश है वो इसके ऊपर डाल दिया है। अगर आप चाहें तो यहाँ पर फ्रेश चॉप pineapple के टुकड़े भी इसके ऊपर डाल सकते हैं, वो भी खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। दूसरी लेयर भी हमने सेम उसी तरह से इसके ऊपर रख दी है। इसे भी हम लोग शुगर सिरप से सोक कर लेंगे। अच्छी तरह से सोक करना है तभी आपका cake एकदम सॉफ्ट और मॉइस्ट तैयार होगा। अब हम लोग cake की जो साइड्स है, जहाँ पर भी गैप्स वगैरह है, वहाँ पर क्रीम लगाकर इसे पूरी तरह से कवर कर लेंगे। तो इस तरह से मैंने साइड्स में थोड़ी सी व्हिप क्रीम लगा ली है। अब हमें क्या करना है गाइस, पूरा जो cake है उसे साइड्स में और टॉप के ऊपर भी व्हिप क्रीम से कवर करना है। देखिए इस तरह से नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको परफेक्ट तरीके से cake की आइसिंग कैसे करनी है उसके बहुत सारे वीडियोस मिल जाएंगे, तो आप नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर चेक कर सकते हैं।
तो इस तरह से मैं सारा जो cake है उसे विप क्रीम से कवर कर लेती हूँ और ऊपर की जो एक्स्ट्रा की क्रीम है बस उसे हम लोग हल्के हाथ से पैलेट की मदद से निकाल लेंगे। इस तरह से बहुत ही आराम से आप लोग फिनिशिंग कर सकते हैं, आइसिंग कर सकते हैं। तो यहाँ पर एक्स्ट्रा की क्रीम मैंने ऊपर से निकाल ली है और हमारा cake यहाँ पर आइसिंग होकर तैयार है। चलिए अब डेकोरेशन की तैयारी करते हैं। यहाँ पर डेकोरेशन के लिए मैंने दो चम्मच यहाँ पर ये न्यूट्रल जेल लिया है। इसमें हम लोग सिर्फ एक ड्रॉप के करीब ये जेल कलर डाल देते हैं क्योंकि हमें येलो कलर में ये न्यूट्रल जेल तैयार करना है। न्यूट्रल जेल इस तरह से मैंने थोड़ा सा लिक्विडी कंसिस्टेंसी में रखा है। चलिए अब इसे हम लोग cake टॉप के ऊपर डाल देते हैं और बस पैलेट की मदद से हम लोग इसे बस हल्के हाथ से स्प्रेड कर लेंगे। इस तरह से हाथ को एकदम आपको स्मूथ रखना है, नहीं तो आपकी जो अंदर की क्रीम है वो भी इसके साथ निकल कर आएगी। तो इस तरह से न्यूट्रल जेल को मैंने cake के टॉप के ऊपर अच्छी तरह से स्प्रेड कर लिया है। अब थोड़ा सा ड्रिपिंग इफेक्ट भी हम लोग इसे देने वाले हैं। तो यहाँ पर चम्मच की मदद से ही मैं cake की साइड्स में एक एक ड्रॉप्स बस डाल देती हूँ। अगर आप चाहें तो यहाँ पर पाइपिंग बैग में ये जेल भरकर भी ड्रिपिंग इफेक्ट दे सकते हैं। तो इस तरह से हमें एक एक ड्रॉप इसके ऊपर छोड़नी है। परफेक्ट तरीके से हमारा ड्रिपिंग इफेक्ट यहाँ पर हो जाता है, यहाँ पर देख सकते हैं। अब यहाँ पर पाइपिंग बैग में मैंने टू डी नंबर का नोज़ल लिया है और बस इस तरह से हम लोग छोटे-छोटे फ्लावर्स बना लेंगे। ये फ्लावर्स दिखने में बहुत ज़्यादा खूबसूरत लगते हैं। अगर आप चाहें तो अलग नोज़ल से अलग डिज़ाइन से भी डेकोरेशन कर सकते हैं। तो इस तरह से मैंने छोटे-छोटे ये फ्लावर्स तैयार कर लिए हैं। अब साइड्स में भी जो डिज़ाइन है, बॉर्डर की डिज़ाइन है, उसे बनाने के लिए मैंने छोटा वाला स्टार नोज़ल लिया है और उसकी मदद से मैं इस तरह से शेल वाली डिज़ाइन बनाकर तैयार कर लेती हूँ। आपको जिस भी तरह का डेकोरेशन पसंद है आप लोग उस तरह से आपके cake को डेकोरेट कर सकते हैं। अब बीच में मैंने इसके ऊपर रख दी है एक चेरी और इसके बाद हम लोग साइड्स में थोड़ी सी टूटी फ्रूटी भी डाल देंगे। तो अब ये हमारा cake सिक्सटी फाइव रुपीज़ में या पैंसठ रुपये में कैसे तैयार हुआ ये मैं आपको यहाँ पर बताती हूँ। तो cake बनाने के लिए सबसे पहले हमने यहाँ पर प्रीमिक्स ले लिया था। तो प्रीमिक्स मैंने ले लिया था 65 ग्राम्स, उसकी कीमत होगी गाइस आठ रुपीज़, क्योंकि जो मैंने प्रीमिक्स यूज़ किया था वो एक सौ बीस रुपये किलो है। तो अगर हम लोग पैंसठ ग्राम की बात करेंगे तो वो होगा आठ रुपये का। इसके बाद हमने इसमें एक चम्मच तेल भी यूज़ किया था, उसकी कीमत होगी तीन रुपये। उसके बाद हमें उसे बेक करने के लिए गैस लगा है तो गैस का खर्च मैंने पकड़ा है आठ रुपये। इसके बाद हमने उसे डेकोरेशन के लिए व्हिपिंग क्रीम ले ली है। तो व्हिपिंग क्रीम का एक किलो का पैकेट आता है एक सौ सत्तर रुपये में। सौ एम एल के करीब हमने व्हिपिंग क्रीम ले ली थी, उसकी कीमत होगी सत्रह रुपये।
उसे बीट करने के लिए इलेक्ट्रिक बीटर का और इलेक्ट्रिसिटी का यूज़ किया था, उसके मैंने पकड़े हैं पाँच रुपये। उसके बाद हमने चीनी ले ली थी शुगर सिरप तैयार करने के लिए, उसके मैंने दो रुपये पकड़े हैं। उसके बाद जो pineapple क्रश है उसके मैंने तीन रुपये ले लिए हैं। न्यूट्रल जेल लिया है तीन रुपये का। चेरी और जो टूटी फ्रूटी है उसके मैंने चार रुपये पकड़े हैं। और जो बोर्ड और बॉक्स हमें अगर हम लोग बाहर के कस्टमर को cake दे रहे हैं तो बोर्ड और बॉक्स देना पड़ता है, उसके मैंने दस रुपये पकड़े हैं। और चाकू और हैप्पी बर्थडे का टैग आता है, उसके मैंने दो रुपये पकड़े हैं। तो इस तरह से आप पूरा सिक्सटी फाइव रुपीज़ में या पैंसठ रुपये में ये cake बना सकते हैं। मैंने बहुत कम यहाँ पर कीमत ले ली है। इससे अगर आप थोड़ा सा महंगा सामान भी यूज़ करेंगे तो बहुत ज़्यादा से ज़्यादा सत्तर या अस्सी रुपये में, बहुत ज़्यादा पकड़ेंगे तो अस्सी रुपीज़ में भी आपका cake तैयार हो जाता है। तो भी आप इसे सौ रुपीज़ में या एक सौ बीस रुपये में आराम से बेच सकते हैं। क्योंकि अगर आप भी होम बेकर हैं तो बहुत सारे लोग या कस्टमर्स आपके पास ऐसे भी आने वाले हैं कि जो हंड्रेड रुपीज़ का या सौ रुपये का cake आपसे मांगेंगे, तो आप इस तरह का cake उन्हें बनाकर दे सकते हैं और प्रॉफिट कमा सकते हैं। तो आज का ये सिक्सटी फाइव रुपीज़ का या प्रॉफिट के बाद सौ रुपये का ये cake या रेसिपी आपको कैसी लगी मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। और अच्छी लगी है, हमेशा की तरह हेल्पफुल लगी है, पसंद आई है तो प्लीज़ प्लीज़ इसे लाइक कमेंट शेयर और DAAWAT चैनल पर अगर आप नए हैं, पहली बार ये वीडियो देख रहे हैं तो ऐसे ही बहुत सारे वीडियोज़ देखने के लिए DAAWAT चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। तो चलिए गाइस, मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ या नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए thanks for watching, take care.